दोस्तों, आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री मोदी की 20 सबसे इंपोर्टन्ट योजनाओं के बारे में दोस्तों, प्रधानमंत्री जन धन योजना का मकसद था हर नागरिक तक बैंकिंग सुविधाय पहुचाना आज करोडों लोगों के पास बैंक अकाउंट्स हैं और वे ओनलाइन लेंदेन कर रहे हैं सरकारी योजनाओं का लाब सीधे अपने खाते में प्राप्त कर रहे हैं स्वच भारत मिशन के तहट देश भर में शौचालेयों का निर्मान कराया गया लोगों को खुले में शौच ना करने के लिए जागरूप किया गया आज भारत पहले से कहीं ज्यादा क्लीन है और लोगों में सफाई के प्रती जागरूपता बढ़ी है मेकिन इंडिया का उद्देश्य है भारत को एक ग्लोबल मैनुफैक्टरिंग हब बनाना आज भारत में अनेकों नए उद्द्योग स्थापित हो रहे हैं नौकरियाओं पैदा हो रही हैं और भारत दुनिया के लिए एक मैनुफैक्टरिंग हब बनने की ओर अग्रसर है डिजिटल इंडिया का मकसद है देश के हर कोने तक इंटरनेट की पहुँच सुनिश्चित करना इस पहल के तहट सरकार ने कई योजनाएं शुरू की हैं जिनका उद्देश्य है डिजिटल तकनीक को हर व्यक्ति तक पहुँचाना चाहे वह शहर में हो या गाव में आज गाव में बैठा किसान भी अपने मोबेल फोन से मौसम की जानकारी ले सकता है जिससे वह अपनी फसलों की बेहतर देखभाल कर सकता है यह सुविधा उसे समय पर सही निर्णे लेने में मदद करती है जिससे उसकी पैदावार में सुधार होता है बाजार भाव देख सकता है जिससे उसे अपनी फसल का सही मूल्य मिल सके यह जानकारी उसे बाजार में होने वाले उतार चड़ाव से अवगत कराती है और उसे अपने उत्पाद को सही समय पर बेचने में मदद कर दी है। सरकारी योजनाओं का लाभ उठा सकता है। Digital India के माध्यम से ग्रामीन क्षेत्रों में रहने वाले लोग अब आसानी से सरकारी सेवाओं का लाभ उठा सकते हैं। जैसे की सबसिडी, पेंशन और अन्य लाभकारी योजनाओं यह पहलना केवल उनकी जीवन शैली में सुभार ला रही हैं बलकि उन्हें आत्म निर्भर भी बना रही है। प्रधान मंत्री उज्वला योजना का मकसद था हर गरीब परिवार को मुफ्ट LPG कनेक्शन उपलब्ध कराना। आज करोडों महिलाओं के पास LPG कनेक्शन हैं और वे अपने परिवार को एक स्वस्थ और खुश्षाल जिन्दगी दे पा रही हैं। स्मार्ट सिटीज मिशन का उद्देश यह है शहरों को ऐसे बनाना जहां हर सुविधा उपलब्ध हो। आज देश के कई शहरों में स्मार्ट सिटीज मिशन के तहत काम चल रहा है और धीरे धीरे परिणाम भी दिखने लगे हैं। प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना के तहट किसानों को फसल बीमा उपलब्ध कराया जाता है ताकि फसल खराब होने की स्थिती में उन्हें आर्थिक नुकसान ना उठाना पड़े। ये योजना किसानों के लिए एक सुरक्षा कवच का काम करती है। सुकन्या सम्रिध्य योजना के तहट आप अपनी बेटी के नाम पर एक खाता खुलवा सकते हैं और नियमित रूप से पैसे जमा कर सकते हैं। इससे आप अपनी बेटी के भविश्य के लिए एक मजबूत नीव तयार कर सकते हैं। आयुश्मान भारत योजना के तहट देश के करोड़ों परिवारों को मुफ्त इलाज की सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। अब गरीब से गरीब व्यक्ती भी बिना किसी चिंता के अच्छा इलाज करा सकता है। प्रधानमंत्री आवास योजना का उदेश्य है गरीब और मध्यम वर्ग के लोगों को घर खरीदने के लिए आर्थिक मदद उपलब्ध कराना। इस योजना से लाखों लोगों को अपना घर मिल चुका है और लाखों लोगों का सपना जल्द ही पूरा होने वाला है। स्टार्ट अप इंडिया योजना युवाओं को प्रोथ साहित करने और उनकी मदद करने के लिए शुरू की गई थी। इस योजना के तहट नए उद्यमियों को आर्थिक मदद, सरकार से मंजूरी और अन्य सुविधाएं उपलब्ध कराई जाती है। स्किल इंडिया मिशन युवाओं को कौशल प्रशिक्षन देकर उन्हें नौकरी के लिए तयार करने का काम कर रहा है। इस योजना के तहट देश भर में कौशल विकास केंद्र खोले गए हैं, जहां युवाओं को अलग-अलग क्षेत्रों में प्रशिक्षन दिया जा रहा है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधी के तहट किसानों को हर साल 6,000 रुपय की आर्थिक सहायता दी जाती है। ये पैसे सीधे किसानों के खाते में ट्रांसफर किये जाते हैं ताकि उन्हें किसी भी तरह की परिशानी का सामना ना करना पड़े। मुद्रा योजना के तहट छोटे और मंझोले उद्यमियों को लोन उपलब्ध कराया जाता है ताकि वे अपना व्यवसाय शुरू कर सकें या फिर उसे बढ़ा कर सकें। इस योजना से लाखों लोगों को खुद का रोजगार शुरू करने में मदद मिली है। उड़ान योजना का उद्देश्य है सस्ती हवाई सेवाओं को छोटे शहरों तक पहुँचाना ताकि आम आदमी भी हवाई यात्रा का आनंद ले सके। इससे ना सिर्फ यात्रा आसान हुई है बल्कि छोटे शहरों का विकास भी हो रहा है। जल जीवन मिशन हर घर तक पाइप के माध्यम से साफ पेजल पहुचाने के लिए शुरू किया गया है। इस योजना से लाखों लोगों को शुद्ध पेजल मिलना शुरू हो गया है और उनकी जिन्दगी में एक बड़ा बदलाव आया है। अटल पेंशन योजना के तहट मजदूर हर महीने थोड़े पैसे जमा कर सकते हैं और बुरहापे में उन्हें हर महीने पेंशन मिलती रहती है। इस योजना से मजदूरों को बुरहापे की चिंता से मुक्ति मिल रही है। सौभाग्य योजना हर घर तक बिजली कनेक्शन पहुँचाने के लिए शुरू की गई थी इस योजना से लाखों घरों में बिजली पहुँची है और लोगों की जिन्दगी आसान हुई है प्रधानमंत्री वयवंदना योजना के तहट बुजुर्ग नागरिक एक मुष्ट राशी जमा कर सकते हैं और उन्हें नियमित पेंशन मिलती रहती है इस योजना से बुजुर्ग नागरिकों को आर्थिक रूप से आत्म निर्भर बनाने में मदद मिल रही है खेलो इंडिया योजना देश में खेल संस्कृती को बढ़ावा देने और खिलाडियों की सहायता करने के लिए शुरू की गई थी इस योजना का मुख्य उदेश्य ना केवल खेलों को प्रोचसाहित करना है बलकि युवाओं को खेल के माध्यम से एक स्वस्थ और सक्रिय जीवनशैली अपनाने के लिए प्रेरित करना भी है खेलो इंडिया के तहद विभिन्न खेल प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाता है जिसमें स्कूल, कॉलेज और विश्व विद्याले स्तर के खिलाडी भाग लेते हैं इसके अलावा इस योजना के तहद खिलाडियों को उच्च गुनवत्ता की प्रशिक्षन सुविधाएं, कोचिंग और आवश्यक उपकरण भी प्रदान किये जाते हैं इस योजना से देश में खेल के प्रतिरूची बढ़ रही है और हमारे खिलाडी अंतर राश्ट्रीय स्तर पर अपनी प्रतिभा का लोहा मनवा रहे हैं खेलो इंडिया ने न केवल खिलाडियों को प्रोटसाहित किया है बलकि उन्हें एक मंच भी प्रदान किया है जहां वे अपनी क्षमताओं का प्रदर्शन कर सकते हैं इस योजना के माध्यम से कई युवा खिलाडी उभर कर सामने आए हैं जिन्होंने राश्ट्रीय और अंतर राश्ट्रीय स्तर पर अपनी पहचान बनाई है खेलो इंडिया ने देश में खेलों के प्रती एक नई जागरुपता और उत्साह पैदा किया है जिससे आने वाली प्रेलियों को भी प्रेलना मिल रही है इस योजना के तहट सरकार ने खेलों के विकास के लिए कई नीतियां और कार्यक्रम भी लागू किये हैं जिससे खेलों का स्तर और भी उचा हो रहा है तो दोस्तों आज हमने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की 20 प्रमुख योजनाओं के बारे में विस्तार से चर्चा की ये योजनाओं न केवल देश के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है बलकि समाज के हर वर्ग को लाभानवित कर रही है इन में से कुछ योजनाओं जैसे की डिजिटल इंडिया, मेक इन इंडिया और स्वच भारत अभियान ने देश की तस्वीर ही बदल दी है इन योजनाओं के माध्यम से न केवल आर्थिक विकास हो रहा है बलकि सामाजिक सुधार भी हो रहे है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, कॉमेंट करें और अपने दोस्तों और परिवार के साथ साजहा करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले ताकि आप भविश्य में भी ऐसी ही महत्वपून और जानकारी पून वीडियो देख सके हम आपके सुझावों के आधार पर और भी रोचक और ज्यानवर्धक सामक्री लाने का प्रयास करेंगे धन्यवाद आपका दिन शुब हो और आप हमेशा खुशाल रहे